नमस्कार दोस्तों, Veterans Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हिमाचल में टेट एग्ज़ाम का दौर चल रहा है और इस टेट एग्ज़ाम के दौर में हमने अभी जो है आर्ट्स विषय पे जो पेपर आया था उस पे, साथ में नॉन MEDICAL एग्ज़ाम पे भी हमने डिस्कस किया था कि क्वेश्चन कैसा आया है, उसके आंसर क्या रहेंगे और उनको डिस्कस भी किया था। दोस्तों, उनतीस तारीख इवनिंग शिफ्ट में MEDICAL वालों का जो पेपर हुआ था, आज हम उस पेपर पे डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं जीके के जितने भी क्वेश्चंस हो, होते हैं उन पे डिस्कस करता हूँ उनके आंसर और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जो ट्वेंटी नाइन्थ जून को जो एग्ज़ाम हुआ था MEDICAL विषय पे, तो उस पर क्या क्या जीके क्वेश्चन आए थे। दोस्तों ये जीके क्वेश्चन थे general awareness and environmental studies जो है 121 से लेके 150 तक के तीस एक क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और इन जो क्वेश्चंस पे आप क्रॉस चेक करिएगा कि आपके क्वेश्चन कितने सही हैं। ठीक है दोस्तों, अगर कोई किसी तरह का आपके कोई क्वेश्चन है मन में या कोई डाउट होता है आंसर के बारे में तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट पे या कॉल या मैसेज पे भी बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चेक करते हैं एग्जाम किस तरह से आया था, कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे। तो देखिए, सबसे पहले सुकेत सत्याग्रह पे क्वेश्चन आ रखा है। क्वेश्चन नंबर 121 की अगर हम बात करें, हिमाचल जीके से क्वेश्चन है कि सुकेत सत्याग्रह कब हुआ था। दोस्तों सुकेत सत्याग्रह अगर हम देखते हैं, आज़ादी के बाद सुकेत सत्याग्रह हुआ था। रियासतों को इकट्ठा करना एक बहुत बड़ा चैलेंज था। तो इस चैलेंज को जो सुकेत सत्याग्रह जब हुआ था दोस्तों, तो पंडित पद्म देव जी और हमारे जो अभी जो बाईस परमार जो पहले हिमाचल के मुख्यमंत्री रहे, उनके जो हाथ में ये बागडोर दी गई थी, तो उस वो नेतृत्व कर रहे थे, रियासतों को इकट्ठा कर रहे थे। तो तब जाके ये फरवरी, अगर हम इसकी शुरुआत करें, पहली बैठक जो हुई थी 8 फरवरी 1948 को सुकेत सत्याग्रह की पहली बैठक हुई थी और फेब मंथ में ये सुकेत सत्याग्रह प्रॉपर तरह से अभियान इसका चलाया गया था। ठीक है, चलिए यहाँ जो हम इस क्वेश्चन की बात करें 121 का सही आंसर आएगा डी। ठीक है, फरवरी 1948 यहाँ राइट आंसर है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की बात है, हम अगर करें हिमाचल प्रदेश में ई टैक्सी की खरीद पर पात्र व्यक्ति को कितने प्रतिशत की सब्सिडी प्रदान की जाएगी। तो दोस्तों कुछ समय पहले जो अभी मौजूदा सरकार हमारी जो अभी जो सुक्खू सरकार है, जो सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, उन्होंने कहा था कि हम हमारा अभियान है कि आने वाले समय में हम हिमाचल का जो पर्यावरण है इसको प्रॉपर शुद्ध रखने के लिए अभियान जारी कर रखेंगे। अलग अलग जो टाइप्स जितने भी हमारे ऐसे कोशिशें होंगी, इनमें सबसे बड़ा है कि यातायात जो पोल्यूशन होता है उसको कैसे कम कर सके। तो इसके लिए जो आने वाले समय में जो ई टैक्सीज है उन पर जोर दिया जा रहा है। तो उन्होंने कहा था कि जब अगर जो कोई इस पहल में आता है तो उसको 50% की हम छूट दे सकते हैं ई टैक्सी खरीद में, ठीक है जी, या कन्वर्ट करने में, तो 50% इन्होंने कहा है। तो इसका सही आंसर दोस्तों सी आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मंडी का विक्टोरिया ब्रिज किस वर्ष बनाया गया था? दोस्तों मंडी का विक्टोरिया ब्रिज जो है ब्यास नदी पे बनाया गया पुल था।
1877। तो दोस्तों इसका सही आंसर ए आएगा। और ये ऐतिहासिक विक्टोरिया पुल है और ये महारानी विक्टोरिया के नाम पे रखा गया जब ब्रिटेन में जो महारानी विक्टोरिया और हमारे यहाँ पे जो अंग्रेजों का राज था, एक तरह से कह सकते हैं। तो हमारे मंडी के उस समय जो राजा विजय सेन थे उन्होंने इस पुल का निर्माण करवाया था। माना जाता था उनको कोई गिफ्ट मिली थी कार, तो कार को अपने राज्य तक पहुंचाने के लिए उन्होंने अंग्रेजों की मदद से पुल बनाया था। उस समय तकरीबन एक लाख तक की इस, इस पुल को बनाने की कॉस्ट आई थी। अब मंडी शहर में इसके साथ, क्योंकि ये काफ़ी पुराना 140 प्लस ईयर इसके उम्र हो चुकी है, तो इसके साथ क्षतिग्रस्त काफ़ी हो रखा था, तो बड़े वाहनों की आवाजाही यहाँ पे हो नहीं सकती थी। तो अभी नए पुल का निर्माण कर दिया गया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के नाम से वो पुल का निर्माण किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो सही आंसर आ गया 1877। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश के विकास ठाकुर किस खेल से संबंधित हैं? दोस्तों विकास ठाकुर की अगर हम बात करें, इन्होंने हिमाचल का नाम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काफ़ी ऊंचा किया है। हमीरपुर के बेसिकली रहने वाले और वेट लिफ्टिंग इनका जो स्पोर्ट है इसमें उन्होंने काफ़ी बड़ा नाम कमाया है। अभी हाल ही में सिंगापुर में जब जो भारोत्तोलन हुआ था वहाँ पे तो उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले भी उन्होंने जो कॉमनवेल्थ में 2014-18 में भी जो पदक जीते हैं। ठीक है जी, तो इसका सही आंसर आ गया डी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री कौन है? एक आसान सा क्वेश्चन है, अगर हम मिनिस्ट्री कैबिनेट मिनिस्ट्री आपने देख ही ली होगी, इसमें हम देखते हैं कि एजुकेशन मिनिस्टर जो है रोहित ठाकुर जी हैं, जिन्होंने हाल ही में भी कहा था, क्योंकि देखिए आज हम उस एग्जाम की बात करें, टेट की एग्जाम की बात कर रहे हैं, आफ्टर टेट जब कोई जो वैकेंसीज निकलेंगी तो वहाँ आप अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों ये आपके लिए भी बहुत खुश बड़ी खुशखबरी थी जो हिमाचल में जो टेट के स्टूडेंट्स जो एचपी टेट दे रहे हैं, जो कमीशन दे रहे हैं उनके लिए, कि बहुत जल्दी जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट में मैं भी बहुत ज़्यादा नंबर में पोस्ट आने वाली है। इन्होंने अभी तीन चार दिन पहले आर्टिकल दिया था, बताया था उन्होंने। ठीक है, तो दोस्तों रोहित ठाकुर जो है एक सही आंसर आएगा इसका वन ट्वेंटी फाइव का। शिक्षा मंत्री कौन है? रोहित ठाकुर जी हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, न्यूजीलैंड की राजधानी कौन सी है? 126 क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन। तो वेलिंगटन यहाँ पे सही आंसर आएगा बी, वेलिंगटन जो है न्यूजीलैंड की राजधानी है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 127, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के एडवोकेट जनरल कौन है? एडवोकेट जनरल की अगर हम बात करें तो अभी कौन है, तो इसका सही आंसर दोस्तों बी अशोक कुमार जो है एडवोकेट जनरल हिमाचल है। अभी अभी अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि central leather research institute in India, central leather research institute मतलब भारत में केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहां पे है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी चेन्नई तमिलनाडु। और ये कब बना था? सबसे पहले जब स्टार्ट हुआ था तो ये हुआ था 24 अप्रैल 1948।
ठीक है, इस डेट को इस, इसका फाउंडेशन हुआ था। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं 129। तो 129 क्वेश्चन की बात करें, वर्तमान में राज्यसभा के सभापति कौन हैं? तो दोस्तों बता दूं कि राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं, जो आ, इंडिया की अगर हम बात कर रहे हैं तो वही हमारे इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट जो हैं, उपराष्ट्रपति कौन है अभी दोस्तों? जगदीप धनखड़ जी, बीजेपी से संबंधित हैं, राजस्थान उनका बेस है। ठीक है, और इससे पहले जो जगदीप धनखड़ भी क्यों फेमस थे कि बंगाल में वो जो है जो गवर्नर की पोजीशन पे थे तो वहाँ पे सुर्खियों में रहते थे, तो इन्हीं को अभी जो है जो वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। तो दोस्तों जगदीप धनखड़ ये राइट आंसर रहेगा। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे लोकसभा का अगर क्वेश्चन आता तो भाई ओम बिरला यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, इसलिए कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, बता दूं आपको मैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के 50वें मुख्य न्यायाधीश कौन है? Chief justice of India supreme court के कौन है भाई इस, इस टाइम पे 50वें हैं और है A justice by D Y Chandrachud ji. ठीक, हाँ, दया धनंजय वाई चंद्रचूड़ जो है वो इस समय भारत के जो चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, 9 नवंबर 2022 को इन्होंने कार्यभार संभाला था। ठीक है, काफी सुर्खियों में रहते हैं, काफी बोल्ड डिसीजन ले रहे हैं आजकल। ठीक है जी, इसके आगे 131वें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। संयुक्त राष्ट्र दिवस यूएनओ के आ, से अगर यूनाइटेड नेशन की तरफ से देखें दोस्तों, हमने देखा कि पहले भी पिछले एग्जाम की अगर हम बात करें, ठीक है, तो आर्ट्स वाले में तो वहाँ पे भी यूएनओ से हमें क्वेश्चन देखने को मिले थे दो, और आज के इस पेपर में भी यूएन के जो क्वेश्चन देखने को मिल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन इसका आएगा सही आंसर बी आएगा। 24 अक्टूबर हम सब जानते हैं 1945 को, ठीक है, फाउंडेशन हुआ था यूएनओ का, और उसी दिन को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है हर साल। ठीक है, तो राइट आंसर बी आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 132, 132, किलीमंजारो ज्वालामुखी किस महाद्वीप में स्थित है? किलीमंजारो जो है किस महाद्वीप में है? तो आपका जो ये राइट आंसर है अफ्रीका जो है कॉन्टिनेंट है, यहाँ पे किलीमंजारो ज्वालामुखी देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बिजली के बल्ब में कौन सी गैस इस्तेमाल की जाती है? इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 133 का सही आंसर नाइट्रोजन ए। अगर 134 की तरफ चलते हैं दोस्तों, बिग बेयर एक उदाहरण है किसका? ठीक है, ये है नक्षत्र मंडल का, सी इसका राइट आंसर आएगा। कॉन्स्टलेशन, कॉन्स्टलेशन जो है इसका राइट आंसर सी आएगा। आ, इसके आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 135, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? When is the international human rights day celebrate? ये कब मनाया जाता है दोस्तों?
10 दिसंबर को। ये इंटरनेशनल ह्यूमन राइट डे 10 दिसंबर को मनाया जाता है। 10 दिसंबर 1948 को इसकी नींव रखी गई थी, ठीक है जी, और तब से इसी दिन को ये जो है अपना बनाया जाता है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में इसको अडॉप्ट किया गया था 10 दिसंबर 1948 को, कि इसके तहत कि दुनिया में मान मानव अधिकारों का उल्लंघन ना हो, ठीक है, जो जो इंसान जो जितने भी हमारे ह्यूमंस हैं भी उनके भी राइट्स हैं अपने, ठीक है। तो इंटरनेशनल जो है लेवल पे कि किसी कंट्री में भी ये कुछ अगर चीज़ें होती हैं तो भाई यूएन की तरफ से और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट जो है इनकी तरफ से वो एक गाइडलाइन दी जाती है कि भाई कैसे इनको जो है मानव अधिकार जितने भी हैं इनका जो है हनन नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 136 जो है क्या है, मिस यूनिवर्स 2022 कौन बनी? Who has become Miss Universe 2022, ठीक है, 2022 की मिस यूनिवर्स कौन बनी है? तो दोस्तों यहाँ पे इसका सही आंसर सी आएगा, आर बोनी ग्रेवियल जो है मिस यूनिवर्स है, ये यूएसए से संबंधित है, यूनाइटेड नेशन से ही है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हरनौज हरनाज कौर संधू का भी नाम आ रहा है, तो आपने ध्यान रखना दोस्तों ये भी मिस यूनिवर्स है, पर ये बीते समय पे मतलब 2021 की, ठीक है, अभी 2022 की बात हो रही है। तो आर बोनी ग्रेवियल जो है यूनाइटेड स्टेट की, ये है अभी इस 2022 में मिस यूनिवर्स। चलिए क्वेश्चन नंबर 137, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता? ठीक है जी, तो ये पुरुष का जो एकल खिताब जो है 2023 का किसने जीता है? तो दोस्तों नोवाक जोकोविक ने 2023 का ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है। और दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन के बाद जो है फ्रेंच ओपन आता है, तो फ्रेंच ओपन 2023 भी नोवाक जोकोविक ने ही जीता है, जो कि रेड क्ले पे हो, जो क्ले पे होता है, रेड मिट्टी वाला जो कोर्ट होता है उस पर। अगर ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात हो रही है दोस्तों तो ये हार्ड कोर्ट पे होता है। और नोवाक जोकोविक जो है अभी सबसे ज़्यादा उन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीते हैं अपनी ज़िंदगी में। ये इनका टेंथ दसवां जो था जो ग्रैंड स्लैम था अपना जो ऑस्ट्रेलियन ओपन वाला। और इसके अलावा अगर देखा जाए कि इस समय नंबर वन दुनिया का टेनिस प्लेयर कौन है, तो वो भी नोवाक जोकोविक ही हैं, क्योंकि उनके पास सबसे ज़्यादा जो है ग्रैंड स्लैम है टोटल 23, ठीक है। अभी इनका जो है दौर चल रहा है, इससे पहले संयुक्त रूप से जो राफेल नडाल के साथ 22-22 पे बैठे हुए थे, दोनों 22 इनके पास थे, 22 ही नोवाक जोकोविक और नडाल के पास। अभी हाल ही में जब इन्होंने जो अगला जो ग्रैंड स्लैम जीता तो ये 23 के साथ अब नंबर वन हो चुके हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आपका ग्रैंड स्लैम यहाँ पे क्लियर हो गया है। अब आगे चलते हैं 138। अगर ग्रैंड स्लैम पे आ, अगर वीडियो चाहते हैं तो मैं एक प्रॉपर वीडियो जो है ग्रैंड स्लैम पे अगला प्रॉपर डालने वाला हूँ कि कौन से कोर्ट पे कब खेला जाता है, कौन कौन से जो ऑस्ट्रेलियन ओपन का बादशाह कौन है, फ्रेंच का कौन है, यूएस का कौन है, तो वो सारी चीज़ें मैं डिटेल में डाल दूंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 138 की बात करूं तो ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो दोस्तों ग्रैमी अवार्ड जो है म्यूजिक के विषय में दिया जाता है। आप देख पाएंगे कि जैसे ग्रैमी जो है आप एक तरह का वो जो साउंड सिस्टम है तो कि उसी के नाम पे रखा गया है ग्रैमी अवार्ड। तो ये संगीत के ऊपर जो है आपका ये अवार्ड जो है दिया जाता है। दोस्तों इसकी शुरुआत जो है 1958 से हुई थी। ठीक है जी, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 139, उजग जामा, उजग जामा किस जिले का पारंपरिक लोक नृत्य है? दोस्तों ये हिमाचल जीके से क्वेश्चन संबंधित है। ये कुल्लू, इसका सही आंसर कुल्लू आएगा। उजग जामा जो है कुल्लू का जो है फोक डांस है। ठीक है जी, चलिए इससे अगला क्वेश्चन आ गया लेडी ऑफ केलोंग, ये भी हिमाचल जीके से संबंधित क्वेश्चन आ गया। लेडी ऑफ केलोंग जो है ये क्या है? तो ये दोस्तों एक ग्लेशियर है। अगर केलोंग से आप इसको देखते हैं इस ग्लेशियर की तरफ तो ऐसा लगता है कि एक लेडी की जो है छवि से आपको देखने को मिलेगी इस ग्लेशियर में। तो इसी से प्रेरित होके ये नाम 1856 में रखा गया था। एक जर्मन लेडी थी, उन्हीं के द्वारा लिखा गया था, रखा गया था। वो जो है एक लेखक भी हैं और साथ में वो जैसे यात्री भी थी, तो उन्होंने इस ये नाम रखा था लेडी अलीजा ने। ठीक है, लेडी अलीजा ने ये नाम दिया था लेडी ऑफ किलोंग, तो इन्हीं के नाम से लेडी ऑफ किलोंग एक ग्लेशियर रखा गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए 141 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन 141 कि निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला पर डोडा बेटा शिखर स्थित है? ठीक है, डोडा बेटा शिखर है कहाँ पे? तो दोस्तों ये भारत में नीलगिरी की पहाड़ियों पे, तो इसका सही आंसर ए आ गया, नीलगिरी की पहाड़ियाँ। तो डोडा बेटा शिखर की अगर बात करें दोस्तों तो सी लेवल से 2637 मीटर की हाइट है इन पहाड़ियों की। ठीक है, और दोस्तों ये जो है वेस्टर्न तमिलनाडु में नीलगिरी जो माउंटेन्स पर लोकेटेड हैं। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 142, भारत में मौलिक अधिकारों का संरक्षण कौन है, संरक्षक कौन है? Who is the guardian of fundamental fundamental rights in India? तो दोस्तों इसका सही आंसर आएगा सी, सुप्रीम कोर्ट जो है उसके द्वारा मौलिक अधिकारों का संरक्षण जो कहा जाता है। अगर फंडामेंटल राइट की बात करें तो उसका संरक्षण सुप्रीम कोर्ट में है कि अगर आपको फंडामेंटल राइट में कोई दिक्कत लगती है कि आपका वो राइट में कोई प्रॉब्लम चल रही है, आप पे इश्यूज आ रहे हैं, तो आप डायरेक्ट जो है सुप्रीम कोर्ट में जो है जा सकते हैं। अदरवाइज अदर अधिकारों की बात करें तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते, उसका एक जो है नंबर जो है प्रोसेस है कि आप लोअर कोर्ट से अपर ऊपर तक जाएंगे। ठीक है, तो अदरवाइज फंडामेंटल राइट की बात होती है तो डायरेक्ट आप सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 143, भारतीय सेना की सेना प्रशिक्षण कमान का मुख्यालय भारत में कहा है? Where is the headquarter of the Indian Army training command located in India? तो दोस्तों ये इसका सही आंसर आएगा शिमला, 1993 इकतीस ट्वेंटी फर्स्ट मार्च।
तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री को ये शिमला में जो है ये हेडक्वार्टर ओपन किया गया था दोस्तों। इससे पहले जो है, जो है एमपी में था ये, ठीक है, अब ये शिमला में है उन्नीस सौ तिरानवे से हेडक्वार्टर। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 144 की। मोहिनी अट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है दोस्तों? 144 का सही आंसर आएगा केरला, डी इसका सही आंसर है। बात करें संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने पेश किया? आ, दोस्तों who introduce the objective resolution in the constitution assembly, तो इसका सही आंसर आएगा दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने ये जो है ऑब्जेक्टिव दिया था, ठीक है जी। चलिए इसका जो अगला क्वेश्चन आता है इस एग्जाम में 146 आ गया दोस्तों, ओजोन लेयर से आ गया। ओजोन परत इसमें से किस में होती है? In which of the following is the ozone layer. तो दोस्तों ओजोन लेयर जो है आप देखते हैं सेकंड लेयर है, और ये सेकंड लेयर जो होती है समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर जो है ओजोन लेयर यहाँ पे होती है। पृथ्वी तल से 20 से 50 किलोमीटर के बीच का जो एरिया है वहां पे स्ट्रेटोस्फीयर आपको देखने को मिलती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 147, पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? दोस्तों बहुत ही बड़ा नाम है पंडित रविशंकर जी। 147 क्वेश्चन का सही आंसर अगर आप लिखते हैं तो ये जो है सितार वादक थे, ठीक है, और 1999 में इन्हें भारत रत्न, भारत का जो सर्वोच्च सम्मान है भारत रत्न से भी इनको सम्मानित किया गया था, नवाजा गया था, ठीक है। 148 क्वेश्चन की बात करें नेक्स्ट, तो फेमा क्या है? ठीक है दोस्तों, फेमा क्या है? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के तहत, ठीक है। तो फेमा जो है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है, ये 1999 में एक्ट बनाया गया था, ठीक है जी। चलिए इसके अगला जो क्वेश्चन की बात करें, रोम नगर किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों रोम इटली की राजधानी क्या है? रोम है, तो ये टिब्बर नदी के किनारे बसा है, ठीक है, या टाइबर, टाइबर या टिब्बर या टाइबर नदी के किनारे बसा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 150, बुशमैन जनजाति किस मरुस्थल में निवास करती है? In which desert does the Bushman tribe lives. तो दोस्तों इसका सही आंसर है जो बुशमैन प्रजाति जो है कालाहारी। जी हाँ दोस्तों, बी इसका सही आंसर आएगा 150 का। कालाहारी जो है जो मरुस्थल है वहां पे दोस्तों ये बुशमैन प्रजाति जो पाई जाती है। दोस्तों कालाहारी जो मरुस्थल है ये साउथ अफ्रीका का एक पार्ट है, और दोस्तों यहाँ पे जो जनजीवन थोड़ा टफ है क्योंकि यहाँ पे पानी जो है इस सतह पर बहुत ही रेयर देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो जनजाति है बुशमैन जनजाति यहाँ पे पाई जाती है। दोस्तों ये था आज के एग्जाम के जितने भी क्वेश्चन थे जो मैंने डिस्कस किए।
होप सो आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे जो है चीज़ें क्लियर हुई होंगी आपकी। दोस्तों बता दूं, जैसे अभी जो एग्ज़ाम चल रहे हैं, आप देख रहे हैं एग्ज़ाम का लेवल किस तरीके से है, तो अगर आप आगे आने वाले एग्ज़ाम्स की प्रेपरेशन करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि हम भी हिमाचल टेट या किसी और टेट के लिए या हिमाचल के अदर एग्ज़ाम के लिए, जैसे पटवारी हो गया, पुलिस हो गया, जो अपकमिंग एग्ज़ाम आने वाले हैं या एजुकेशन के पेपर जो आने वाले हैं, उनमें अगर आप जाना चाहते हैं दोस्तों, आप जानते हैं हिमाचल जीके का बहुत बड़ा पार्ट है, ठीक है। हिमाचल जीके के साथ अगर आप बैंकिंग सेक्टर में भी जाना चाहते हैं तो बैंकिंग में देखिए मैथ, रीजनिंग, english जीके सब कुछ आता है। तो दोस्तों हमारे यहाँ फुल कोर्सेज की प्रेपरेशन होती है Mohali सेंटर में भी और हमारे कांगड़ा सेंटर में भी, दोनों ही जगह पे आपके ऑफलाइन स्पेशली बैच भी यहाँ पे होते हैं और ऑनलाइन के लिए लाइव प्लस रिकॉर्डेड बैच भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर किसी भी तरह की कोई आपको जानकारी चाहिए होगी दोस्तों तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं seven eight one four six four three triple seven, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपको लगता है किसी तरह से कोई आपको क्वेरीज पूछनी है, कोई क्वेश्चन है आपका, ये सलाह है कोई आपकी, ठीक है, आपको लगता है कि एग्जाम जो मैं करवा रहा हूँ इसमें कोई आपको डाउट है, तब भी इस नंबर में आप मुझसे बात कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर अगले लेक्चर में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।